Hello everyone, welcome to our channel physical education with me. तो आज हमारा टॉपिक है यूनिट फर्स्ट का class 12th का रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ कमेटीज। इससे पहले हमने ऑलरेडी टू टॉपिक्स कर लिए हैं जिसके अंदर हमने meaning and objective of planning and various committees of organisation of tournament. तो दोनों ही मैंने दोनों ही वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए हैं और कार्ड में भी डाल दी है, आप जाके देख लीजिएगा पहले उनको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो भी हमारे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी चैनल की लेटेस्ट वीडियो आसानी से मिल सके। तो आज के हम इस टॉपिक में हम जो कमेटीज़ हमने बनाई है tournament organize कराने के लिए, उनकी प्री मतलब tournament से पहले की, ड्यूरिंग tournament मतलब जो during tournament and post tournament, जो भी tournament खत्म होने के बाद की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं कमेटी की, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो let's start. फर्स्ट है हमारी प्री tournament responsibility. इसके अंदर क्या होता है, जब भी हम कोई भी tournament organize कराते हैं तो हमारी जो हमने कमेटीज़ बनाई है वो अपनी अपनी जो भी उनको वर्क असाइन किया गया है वो अपना अपना वर्क अकॉर्डिंग जो भी सीरियल या सीक्वेंस डिसाइड किया उसके अकॉर्डिंग अपना अपना वर्क करते हैं। तो फर्स्ट है हमारी जो भी tournament से पहले की रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है। There are done before the tournament start. They need a lot of planning which are to be done in a systematic way and it generalise performed by physical education teacher. जब हम स्कूल के अंदर बात करते हैं, जो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं ये मेनली physical education टीचर के द्वारा की जाती है। बट अगर हम हायर लेवल की बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट कमेटीज़ बनाई जाती हैं। जो हम ये पढ़ रहे हैं ये हम मेनली स्टेट लेवल या नेशनल लेवल इनके लेवल के लगा लेते हैं। मतलब इस uh, मतलब हम नेशनल लेवल के tournament के लिए एज uh, ये पूरा कुछ जो है ये हम पढ़ रहे हैं। तो जो टूर्नामेंट्स होते हैं तो इनको प्लानिंग करते हैं हम कि पहले हमारा tournament कब होगा, किस डेट को होगा, हमने क्या-क्या उसके अंदर इवेंट डिसाइड करने हैं। Then उसके बाद हम, हम कमेटीज़ बनाते हैं। Then उसके बाद फर्दर हम फैसिलिटीज़ वगैरह देखते हैं अपनी, हम अपना बजट वगैरह देखते हैं जो भी होता है। तो अगर मैं डायरेक्ट बताती हूँ तो शायद जो सिर्फ स्पोर्ट्स वाले बच्चे हैं जिन्होंने किसी गेम्स में पार्टिसिपेट किया गया उनको इजीली समझ आ जाएगा, उनको तो वैसे भी समझ आ जाएगा टू दी पॉइंट कि क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी।
बट जो स्टूडेंट्स ने physical education ली है लेकिन वो कभी भी किसी उन्होंने गेम में पार्टिसिपेट नहीं किया है, तो उनके लिए क्या है कि आप सबसे पहले तो मेरी एक बात है, कोई भी tournament हो आप ज़रूर पार्टिसिपेट करें किसी भी गेम में, ताकि आपको इस फील्ड के बारे में और ज़्यादा पता चले, क्योंकि आपके पास physical education है तो इससे रिलेटेड आपको पता होना चाहिए। तो फर्स्ट है, जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं, हमने कोई भी घर में फंक्शन रखा है, घर में फंक्शन रखा है, किसी की शादी है, अज्यूम कर लो कि आपकी सिस्टर या ब्रदर की शादी है, तो क्या होगा, अब सिस्टर की शादी है, हमें क्या करना पड़ेगा, पूरा अरेंजमेंट करना पड़ेगा, जो भी डेकोरेशन वगैरह है उसको ही फंक्शन से पहले हमने डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन करेगा, किसको हमने ऑर्डर देना है, कौन फंक्शन की जो मिठाई वगैरह है वो कौन करेगा, और अदर जो भी जैसे सिस्टर की शादी है तो ज्वेलरी वगैरह उसके इक्विपमेंट्स, अगर हम स्पोर्ट्स में देखें ज्वेलरी किससे रिलेटेड होगी, हमारे जो इक्विपमेंट्स वगैरह हो गए। देन ऐसे हम क्या करते हैं, फंक्शन से पहले प्लानिंग करते हैं, उसके कपड़े वगैरह और भी अदर फैसिलिटी जो भी होती है। तो ड्यूरिंग, ड्यूरिंग फंक्शन क्या होगा, जो भी शादी के टाइम होता है हम वेलकम करते हैं, जो भी, जो भी रिलेटिव्स आते हैं उनका वेलकम करते हैं, उनकी रिफ्रेशमेंट वगैरह ये सब देखते हैं। देन आफ्टर क्या करते हैं, वो सब जाते हैं, उनको थैंक्स करते हैं, देन उनको जो भी हमने मोमेंटम वगैरह या जो भी हमने देना होता है उनको एज अ गिफ्ट, वो हम उनको देते हैं। ऐसे ही same as it is a function हमारा जो स्पोर्ट्स tournament होता है वो होता है, organize होता है। तो फर्स्ट हमारी प्री tournament responsibility में क्या आता है कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्लानिंग करेंगे, जो भी हमारा शेड्यूल है tournament का उसको प्लान करेंगे कि किस डेट को होगा, वेन्यू क्या होगा, इवेंट क्या होगा और लेवल ऑफ tournament क्या होगा, कि नेशनल लेवल का है, स्टेट लेवल का है, डिस्ट्रिक्ट का है, इंटरनेशनल, जो भी लेवल होगा वो हमें डिसाइड करना होगा। देन हमने डिसाइड कर लिया कि हमने tournament कराना है, डेट डिसाइड कर ली, वेन्यू। देन हम फिर क्या करेंगे, कमेटीज बनाएंगे, ग्रुप्स की जो अलग-अलग ग्रुप बनाएंगे, जो भी एबिलिटी के अकॉर्डिंग पर्सन की, कि किस कमेटी के लिए, कमेटी बनाएंगे। जैसे हमने फर्दर बहुत सारी कमेटी बनाई थी, finance committee, publicity committee, transport committee, first aid, refreshment, ground equipment etcetera, इतनी सारी कमेटीज को हम बनाएंगे और उनकी क्या करेंगे, ड्यूटी असाइन करेंगे कि आप लोगों को क्या-क्या काम करना है। देन उसके बाद क्या करेंगे, arrangement of arrange the facility, जो भी हमारी प्ले फील्ड है, इक्विपमेंट है, सेफ्टी है, सेफ्टी मेजर्स जो भी हैं, जो हमारी फैसिलिटीज यूज होंगी स्पोर्ट्स ड्यूरिंग tournament जो यूज़ होगा वो हम प्री tournament पहले ही अरेंज कर लेंगे। जैसे जो हमारे, जो भी हमारे इक्विपमेंट और ग्राउंड की कमेटी होगी, ये किसकी ड्यूटी होगी, जो भी हमारी इक्विपमेंट एंड ग्राउंड की। देखो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, हमने जैसे टेन प्लस कमेटीज की थी, तो हर कमेटी की अलग अलग ड्यूटी होगी, जो प्री tournament में भी वो कुछ रोल प्ले करेगी, देन ड्यूरिंग tournament में भी कुछ रोल प्ले करेगी, देन आफ्टर tournament भी वो रोल प्ले करेगी। देन उसके बाद आता है हमारी making the budget of tournament. देखो बजट कौन बना, हम टेंटेटिव बजट बनाएँगे tournament से पहले, देन उसको क्या करेंगे, हाई अथॉरिटी से अप्रूव करवाएँगे। अब बजट कौन बनाएगा, जो भी हमारी बजटिंग कमेटी होगी, या फिर हम कह सकते हैं जो भी हमारी फाइनेंशियल कमेटी होगी वो बनाएगी। आई होप आपको समझ आ रहा है। देन नेक्स्ट चलते हैं, फिर आता है सेंड इनविटेशन और इंफॉर्मेशन। फिर क्या करेंगे कि हम जो भी इनविटेशन सेंड करना है, जहाँ पे भी जैसे हमने स्कूल लेवल पे कोई tournament organize कराना है, तो हम क्या करेंगे, जो जिन भी स्कूल में हमने इनविटेशन भेजना है उनको हम पूरी इंफॉर्मेशन जो भी हमारी tournament से रिलेटेड है हम वो सारी इंफॉर्मेशन उनको भेजेंगे रिलेटेड टू tournament, जो भी कंसर्न टीम होगी। देन उसके बाद हम क्या करेंगे, हमने इनविटेशन भेज दिया, अब इनविटेशन कौन भेजेगी, जो भी हमारी एसिडेटिव कमेटी होगी वो। देन उसके बाद अरेंज दी ऑफिशियल टीम। अब अरेंजमेंट जो भी हमारे ऑफिशियल्स होंगे, जो जो हम ड्यूरिंग tournament जो जैसे लॉन्ग जंप हो गया, शॉट पुट हो गया, ट्रैक इवेंट्स हो गए, इन सब के लिए हमें अलग अलग ऑफिशियल्स की यूज ज़रूरत होती है। जैसे अगर हम कंबाइन बहुत सारी अगर हम गेम्स के tournament गेम्स करा लें, जैसे ओलंपिक होता है, उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट गेम्स होते हैं, रेसलिंग भी होती है, कबड्डी भी होती है, all over sorry kabaddi wrestling wrestling होती है, एथलेटिक मीट होती है, ऑल ऑल गेम्स होती हैं। तो देखो हर गेम्स का एक प्रोफेशनल ऑफिशियल हमें चाहिए चाहिए। और अगर हम स्कूल लेवल पे कर रहे हैं तो कुछ ऑफिशियल्स हमें लॉन्ग जंप पे चाहिए, देन शॉर्ट पुट एरिया में चाहिए, ट्रैक एरिया में चाहिए। तो उसके अकॉर्डिंग हमें जो भी ऑफिशियल्स चाहिए उनको हम क्या करेंगे, इनवाइट करेंगे, देन उनकी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होगी वो उनको बताएँगे। देन ऑफिशियल्स फिर जब आ जाएँगे और हमारे पास टीम्स की जो भी रिसीव हो गया कि को कौन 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 स्कूल पार्टिसिपेट कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, फिक्चर ड्रॉ करेंगे। फिक्चर ड्रॉ करना अभी आगे आपको आएगा इसके अंदर ही, फिक्चर ड्रॉ कैसे करते हैं टीम्स का। तो ये भी कौन करता है, ये भी ऑफिशियल्स करते हैं। मतलब पहले हम ऑफिशियल्स को इनवाइट करेंगे, देन फिक्सचर ड्रॉ करेंगे। ये जो ये ड्यूटी है ड्रॉ द टीम फिक्सचर, ये क्या है, ये प्री में भी आती है और ड्यूरिंग भी आती है। हम इसको पहले भी बना सकते हैं और ड्यूरिंग भी, क्योंकि देखो अगर हम पहले बनाते हैं तो मतलब और कोई भी टीम उसके अंदर एंटर नहीं हो सकती। मतलब अगर कोई भी इमरजेंसी, कोई भी टीम को इमरजेंसी होती है और वो एट ए टाइम आती है कि मुझे भी पार्टिसिपेट करना है, तो वो एट ए टाइम उस टाइम पार्टिसिपेट नहीं कर सकती। बट अगर हम ड्यूरिंग tournament बनाते हैं, अनाउंस कर देते हैं कि जी जिस टीम को पार्टिसिपेट करना है, जैसे रिले, जैसे हमारी रिले रेस होती है उसकी हीट्स हम करते हैं। अब पहले बता देते हैं कि जिन जिन को पार्टिसिपेट करना है रिले रेस में वो अपना नाम रजिस्टर करा जाए। तो फिर हम क्या करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम हीट्स बनाते हैं कि first heat, second heat, third heat. तो ऐसे ही जो टीम्स आएँगी तो ड्यूरिंग tournament उस टाइम हम उनको फिक्चर तैयार कर सकते हैं। तो ये ड्रॉ टीम फिक्चर दोनों साइड आएगा, ड्यूरिंग भी और प्री भी। देन उसके बाद आता है arrange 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 the momentum and certificates. अब मोमेंटम किसके लिए, जो भी हमारे चीफ गेस्ट होंगे और ऑफिशियल्स होंगे, और सर्टिफिकेट जो भी हमारे प्लेयर्स होंगे उनके लिए। और ऑल्सो अरेंज हमने क्या करना है, प्लेयर्स के जो मेडल, प्लेयर्स के जो मेडल होंगे, मेडल और जो सर्टिफिकेट होंगे विनर्स के अलग होंगे और क्या क्या पार्टिसिपेशन के अलग होंगे। और जो भी टीम एट लास्ट जो भी टीम विनर और रनर अप होगी उनके लिए ट्रप्स हो, कप्स और ट्रॉफीज हो जाएँगी। देन उसके बाद हम अरेंजमेंट करेंगे बोर्डिंग और लोडिंग का, मतलब जो भी खाना और रहने का अरेंजमेंट होगा, <coughs> सॉरी, जो भी खाने और रहने का अरेंजमेंट होगा, ऑफिशियल्स का हो या वो प्लेयर्स का हो या फिर वो कोई भी चीफ गेस्ट का हो, वो हमें पहले ही अरेंज करना पड़ता है। जैसे अगर हमारे पास हॉस्टल्स हैं तो हम वहाँ कर सकते हैं। इवन गर्ल्स और बॉयज़ का सेपरेट सेपरेट करना पड़ता है, उसके अकॉर्डिंग हमें फैसिलिटीज़ वगैरह देखनी पड़ती है। तो ये सब हमारा पहले हो जाएगा। देन उसके बाद आती है हमारी ट्रांसपोर्टेशन। जैसे कोई भी दूर से टीम आ रही है, जैसे केरला से अगर हम नेशनल लेवल पे कोई भी tournament organize करा रहे हैं तो केरला से टीम आ रही है, तो केरला से टीम आएगी वो कुरुक्षेत्र तक तो आ जाएगी, बट एक प्रॉपर लोकेशन नहीं मिलता कई बार क्या होता है, तो फिर हम क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड कराते हैं कि उनको प्रॉपर लोकेशन दे देते हैं कि वहाँ तक आप लोगों को आना है। देन उसके बाद हमारी ट्रांसपोर्टेशन जो भी फैसिलिटी है, बस है, वैन है, जो भी है कि आप लोगों को प्रोवाइड हो जाएगी। और वो आपको जहाँ पे भी टीम और जहाँ पे भी टीम्स ठहराई जाती हैं या फिर जहाँ पे भी मैच होगा वहाँ पे वो ले आएगी। और ये सेम चीज़ ड्यूरिंग भी होता है। बाय चांस हमने कहीं भी कहीं पे जो रहने का रहने का जो अरेंजमेंट किया है वो दूर है, जो हमारा ग्राउंड है उससे दूर है, तो वहाँ पर लाना और ले जाने का भी क्या करना है, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी प्रोवाइड करानी है। तो आई होप आपको प्री tournament की responsibility अच्छे से समझ आ गई होंगी। तो अब आते हैं ड्यूरिंग।
मतलब हमारा फंक्शन आज से स्टार्ट है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो भी हमारे ऑफिशियल्स होंगे उनको हमने बैंड्स और बैजेस देने हैं ताकि उनको इजीली आइडेंटिफाई कर सके। यहाँ पे हम आई कार्ड भी दे सकते हैं। देन क्या करना है, उनको जो भी वो कंसर्ट एरिया से रिलेट रिलेशन रखते हैं, मतलब जैसे जो लॉन्ग जंप का है या फिर ट्रैक इवेंट का है, शॉर्ट पुट का है, तो उनसे रिलेटेड उनकी स्कोर शीट और जो भी रिकॉर्ड शीट है वो उनको प्रोवाइड करानी है। देन उसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी हमारी सेरेमनीज होंगी, जैसे सबसे फर्स्ट सेरेमनी क्या होती है किसी भी tournament लगा लिया फंक्शन में, ओपनिंग सेरेमनी होती है। ओपनिंग सेरेमनी का हमें पूरा अरेंजमेंट चेक करना है और in between medal ceremony and at last closing ceremony की उन सब का अरेंजमेंट प्रॉपर तरीके से हो रखा है या नहीं हो रखा। देन उसके बाद हम क्या करेंगे, रेगुलर चेक करेंगे हमारे tournament को कि सही से जो प्रोग्राम है वो चल रहा है एज पर दी शेड्यूल, कि वो शेड्यूल के अकॉर्डिंग हमारा प्रोग्राम चल रहा है या नहीं। जो हमने टाइम फिक्स किया था कि जो हमारी hundred metre hundred metre flat flat race है वो 11 ए एम को स्टार्ट होगी, तो क्या वो प्रॉपर टाइम पे स्टार्ट होगी है, क्या उसकी प्रॉपर टाइम पे अनाउंसमेंट होगी। अगर हमने 11 बजे इवेंट का शेड्यूल रखा है तो क्या 10 बजे तो 10 बजे से उसके अनाउंसमेंट स्टार्ट हुई है या नहीं हुई है, बिटवीन मतलब फर्स्ट कॉल सेकंड कॉल सब प्रॉपर हुआ है, और 11 बजने के बाद विद इन टेन मिनट्स क्या हमारी फर्स्ट हीट खत्म हो गई है, उसके रिकॉर्ड्स हमारे प्रॉपर प्रिपेयर हो गए हैं। तो ये सब हमें अकॉर्डिंग टू टाइम चेक करना होता है। फिर नेक्स्ट हम क्या करेंगे, प्रिपेयर ऑल रिकॉर्ड शीट, जो भी रिकॉर्ड शीट है वो साथ के साथ प्रिपेयर हो जाएगी एज पर दी इवेंट और मैचेस मैचेस और इवेंट के अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद हमने क्या करना है, प्लेयर्स और ऑफिशियल्स की क्या अरेंज करना है, रिफ्रेशमेंट। ये भी क्या है ड्यूरिंग tournament का है कि जो प्लेयर्स और ऑफिशियल्स हैं उनको रिफ्रेशमेंट प्रोवाइड कराना। मेक दी अनाउंसमेंट, यस, जो अनाउंसमेंट है वो प्रॉपर टाइम पे हो रही है या नहीं हो रही है, और जो अगर हमने कुछ भी प्रोग्राम में कुछ भी चेंजेस किए हैं उसके अनाउंसमेंट भी प्रॉपर टाइम पे हुई है या नहीं हुई है, और जो इवेंट अभी स्टार्ट हुआ है जैसे ऑन अ ट्रैक चल रही है हमारी 400 मीटर रेस और शॉर्ट पुट एरिया में डिस्कस थ्रो चल रहा है, देन जंपिंग एरिया में हमारा ट्रिपल जंप चल रहा है, तो प्रॉपर उनके अनाउंसमेंट हो रही है या नहीं हो रही है, अपकमिंग इवेंट के अनाउंसमेंट हो गई है या नहीं हो गई है, ये सब क्या करना है अनाउंस करते रहना है कि जो भी लेटेस्ट।
थिंग्स मतलब होने वाला है उसको अनाउंस करना है। फिर आता है हमारा ड्रॉ टीम फिक्चर। ये मैंने पहले भी बताया था आपको, ये पोस्ट सॉरी प्री में भी कर सकते हैं और ड्यूरिंग भी कर सकते हैं। तो फिर जो भी कम कंफर्मेशन होएगा पार्टिसिपेंट्स और टीम्स का, देन उसके अकॉर्डिंग ऑफिशियल्स मीटिंग करेंगे और क्या करेंगे, फिर फिक्चर ड्रॉ करेंगे। हमारी जो फर्स्ट एड फैसिलिटी है, फर्स्ट एड फैसिलिटी ये कौन सी कमेटी है, फर्स्ट एड कमेटी है। देखो क्या है, जो हमारी फैसिलिटीज है उनसे रिलेटेड ही हमारी कमेटीज के नाम है, तो हमें इजीली याद हो जाएंगे। फिर अगर इन केस कोई भी इंजरी हो जाती है तो फर्स्ट एड जो फैसिलिटी है वो एट ए टाइम प्रोवाइड होनी चाहिए। उसके बाद हम देखेंगे जो हमारा प्रोग्रेस है tournament का वो हम डेली मीडिया को प्रोवाइड कराएंगे। देन हमारा cultural programme, cultural programme opening ceremony time और क्लोजिंग सेरेमनी टाइम दोनों ही सेरेमनी के लिए हमारा कल्चरल प्रोग्राम रेडी है या नहीं रेडी है। ओपनिंग के टाइम तो एट ए टाइम हम हमें ड्यूरिंग tournament वो शो करना है। देन क्लोजिंग के टाइम, क्लोजिंग सेरेमनी के टाइम जो भी कल्चरल प्रोग्राम उस टाइम के लिए है वो रेडी है या नहीं है, ये सब हमें चेक करते रहना है। देन उसके बाद प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन, देखो प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन हमारा ड्यूरिंग भी हो सकता है और ये पोस्ट हो सकता है। देखो दो है, एक तो ड्रॉ टीम फिक्चर ये ड्यूरिंग हो सकता है और प्री हो सकता है। देन प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन ड्यूरिंग हो सकता है और ऑलरेडी ये पो, पोस्ट भी पोस्ट भी हो सकता है। जैसे ड्यूरिंग क्या होता है, कुछ इवेंट्स हम organize कराते हैं तो उनको इवेंट खत्म होने के बाद ही हम क्या करते हैं, प्राइज उनको मेडल सेरेमनी उस टाइम अरेंज कर लेते हैं। देन उसके बाद क्या होता है, जो एट लास्ट डे, जैसे अगर थ्री डेज का tournament थ्री डेज का tournament है हमारा, तो एट लास्ट डे जब क्लोजिंग सेरेमनी के टाइम फिर जो चीफ गेस्ट आता है उसके द्वारा प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन करवाना, वो किस में आ जाएगा, हमारा पोस्ट में आएगा। आई होप आपको इतना ये समझ आ रहा है। चाहे कोई स्पोर्ट्स में किसी किसी स्टूडेंट ने स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट किया हो या फिर किसी ने अब तक नहीं किया हो, दोनों को ही अच्छे से समझ आ रहा होगा। यस, तो आज की हमारी मोटिवेशन क्वेट है, Fear is an illusion. If you use that energy for confidence, you will be amazed at the result. Yes, fear क्या है हमारा, डर क्या है हमारा, एक भ्रम है, एक धोखा है। जो एनर्जी हम फियर डरने में यूज करते हैं, अगर वही एनर्जी हम कॉन्फिडेंस में यूज करें तो जो हमारे रिजल्ट होंगे, जो हमारे परिणाम होंगे वो बहुत ही अमेजिंग होंगे, मतलब पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा हमें। डरिए नहीं, कॉन्फिडेंस से अपना काम कीजिए, आपको पॉजिटिव रिजल्ट जरूर मिलेगा।
फिर आता है हमारा post tournament responsibility. Post tournament responsibility कब होएगी? End of the meeting and जब सभी हमारे जो इवेंट्स है वो खत्म हो जाएँगे और क्लोजिंग सेरेमनी भी हो जाएगी। तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो बच जाती हैं, उनको क्या बोलते हैं हम? Post tournament responsibility. तो क्या करेंगे सबसे पहले, देखिए अगर हम सीक्वेंस में चलेंगे ना तो हमें आसानी रहा, आसानी रहेगी रिमाइंड करने में भी, याद करने में भी। इवन अगर हम बाय चांस इन फ्यूचर हम कोई organize करवा रहे हैं tournament तो तब भी हमारे लिए ये बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्या होगा, चेकआउट होगा टीम्स का, जो भी हमने उनको सिक्योरिटी रिफंड करनी है वो हम क्या कर देंगे, रिफंड कर देंगे। Because जब भी कोई भी टीम आती है तो वो सिक्योरिटी डिपॉजिट कराती है, मतलब जो organize कराता है वो डिपॉजिट करवाता है उनसे, ताकि अगर कोई उनकी वजह से हमारा लॉस हो तो हम उनसे वो रिकवर कर सके। Then अगर कोई लॉस नहीं हुआ है उनकी वजह से तो हम क्या कर देंगे, उनको रिफंड कर देंगे। Then उसके बाद क्या करेंगे हम, जो भी डिस्ट्रीब्यूट करेंगे पार्टिसिपेंट सर्टिफिकेट्स होगा, और अगर अगर किसी का मेडल रहता है तो वो भी हम क्या करेंगे, उनको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। Then उसके बाद जो भी हमने इक्विपमेंट्स इशू कराए थे कहीं से भी, अगर हम कहीं से लेके आए थे तो उनको क्या करना है, हमने रिटर्न करना है। जो भी इक्विपमेंट और ग्राउंड कमेटी होती है वो जो लेके आती है उनको रिटर्न कर देगी। Then फिर हम एक प्रेस नोट बनाएँगे जो हम मीडिया को सेंड करेंगे कि ड्यूरिंग ड्यूरिंग tournament कौन विनर है, कौन रनर अप है, कौन चीफ गेस्ट आया था, किसने ओपनिंग सेरेमनी की, किसने क्लोजिंग सेरेमनी, ऑल ओवर पूरा एक रिपोर्ट तैयार करके हम क्या कर देंगे, मीडिया को सेंड कर देंगे। फिर आता है हम क्या करेंगे, जो भी हमारा रिकॉर्ड है हर इवेंट का, हर tournament का, उसको कलेक्ट करेंगे, फाइल अप करेंगे, उसको सेव करेंगे और फाइनल रिपोर्ट बना के हायर अथॉरिटी को क्या कर देंगे, सबमिट कर देंगे। और जो भी हमारी ड्यू पेमेंट्स है, जो भी ऑफिशियल्स आए थे उनको भी हमें कुछ पेमेंट करनी होती है, उनको भी हम क्या कर देंगे, दे देंगे। और एट लास्ट हम क्या करेंगे, जो भी हमारी फाइनेंशियल रिपोर्ट है, जो हम फाइनेंशियल रिपोर्ट एग्जैक्ट है, जो जो भी हमने एक पहले टेंटेटिव टेंटेटिव फाइनेंस रिपोर्ट बनाई थी कि हमारा इतना खर्चा आ सकता है, एट जब हमारा tournament खत्म हो जाता है फिर हम एग्जैक्ट एक फाइनेंशियल रिपोर्ट बनाते हैं, then उसको एनालाइज करते हैं जो भी हमारी टेंटेटिव रिपोर्ट थी। और एट लास्ट हम क्या करते हैं, सबको थैंकफुल सेंड करते हैं, मतलब मेल करते हैं, लेटर दे देते हैं जो भी हमारे tournament के पार्ट थे, कोई भी स्पेशल पर्सन, ऑफिशियल जिसको हम सेंड करना चाहते हैं उनको हम ये सेंड करते हैं। I hope आपको ये बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया होगा। देखो जो जिस भी स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया है उसके लिए बहुत ही आसान है, बट अगर कोई भी स्टूडेंट ऐसा है जिसने पार्टिसिपेट नहीं किया, वो क्या करे, इसको थोड़ा फंक्शन से रिलेट कर ले, ठीक है, और स्टेप बाय स्टेप याद करे। तो अब मैंने एक नेक्स्ट अगली नेक्स्ट स्लाइड में एक बहुत ही अच्छा टेबल बनाया है जिससे आपको और भी अच्छे से समझ आ जाएगा। यस, ये क्या है, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्लान करेंगे। प्लान कर लिया हमने कि tournament हमने कब कराना है। फिर हम क्या करेंगे, कमेटीज बनाएंगे, सबको वर्क असाइन कर देंगे किसको क्या काम करना है। फिर अब इसके बाद क्या होगा, हमारी कमेटीज का काम चल जाएगा। अरेंजमेंट दी फैसिलिटी, किस कमेटी का काम है ये, इक्विपमेंट एंड ग्राउंड का, जो भी इक्विपमेंट यूज होगा जिस भी कमेटी को चाहिए वो अपना इक्विपमेंट अरेंज कर लेगी। देन उसके बाद बजट, बजट बनाएंगी, फाइनेंशियल कमेटी बनाएगी, इनविटेशन सेंड करेगी, एसिडेशन कमेटी सेंड करेगी। अरेंज दी ऑफिशियल टीम, जो भी जिसकी भी ड्यूटी लगेगी ऑफिशियल्स के लिए वो ऑफिशियल्स को अरेंज करेगी। देन ड्रॉ टीम फिक्सचर, जो ऑफिशियल्स आएंगे वो क्या करेंगे, टीम फिक्सचर को ड्रॉ करेंगे। उसके बाद मोमेंटम एंड सर्टिफिकेट, जो भी सर्टिफिकेट कमेटी होगी सेरेमनी, वो क्या करेगी, सर्टिफिकेट वगैरह अरेंज करेगी। उसके बाद arrange the loading and boarding facility, जो भी हमारी बोर्डिंग और लोडिंग कमेटी, कमेटी होगी वो इस, इसका पूरा अरेंजमेंट करेगी। देन उसके बाद अरेंजमेंट दी ट्रांसपोर्टेशन, और ये किसकी ड्यूटी होगी हमारी, ट्रांसपोर्ट कमेटी की। इतना आपको समझ आ गया होगा। देखो जो कमेटीज हैं उनकी सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पहले भी होगी, मैं आपको दोबारा बता रही हूँ, सब कमेटीज की ड्यूटी पहले भी होगी, ड्यूरिंग भी होगी और पोस्ट भी होगी। हम कमेटीज ही इसलिए बनाते हैं ताकि ये इतनी सारी ड्यूटीज हैं किसी एक पर्सन को करने के बजाय अलग-अलग फर्दर ग्रुप्स में डिवाइड हो जाए। देन ड्यूरिंग में क्या आएगा, सबसे पहले ऑफिशियल जैसे एज्यूम कर लो ग्राउंड में एंटर होएंगे तो उनको आइडेंटिफाई करने के लिए उनके पास बैंड या बैजेस होने चाहिए, तो वो हम अरेंज करेंगे। देन उसके बाद जो भी हमारा अरेंजमेंट होगा सेरेमनीज का, जैसे ओपनिंग सेरेमनी स्टार्टिंग में होती है, अरे, वो चेक करेंगे सही है। देन उसके बाद अपने tournament जो चल रहा है उसको रेगुलर चेक करेंगे, मेक श्योर करेंगे कि एज पर शेड्यूल चल रहा है टाइम वगैरह। फिर साथ के साथ हमारा जैसे चल रहा है ना तो पूरा रिकॉर्ड हम साथ के साथ प्रिपेयर करते चलेंगे। फिर इन बिटवीन क्या रिफ्रेशमेंट देंगे, इवेंट्स की अनाउंसमेंट करेंगे, जो भी फिक्सचर है हम इन बिटवीन वो भी ड्रॉ कर सकते हैं। बीच में हमारी फर्स्ट एड फैसिलिटी भी होनी चाहिए, अगर बाय चांस किसी को इंजरी हो गई है तो वो फैसिलिटीज़ भी होनी चाहिए हमारे पास। और हमें क्या करना है, मीडिया को भी पूरी डेली प्रोग्रेस देनी है और जो भी हमारे कल्चरल प्रोग्राम है उनको भी देखना है। और प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे ही कोई इवेंट खत्म होता है प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी भी हम कर सकते हैं। ये हो गया हमारा ड्यूरिंग।
ठीक है, एक मतलब सीक्वेंस बना के चलना है हमें, पहले ये करना है, देन उसके बाद हमने इस काम को करना है, देन उसके बाद हमने इस काम को करना है। ठीक है, जैसे अब पोस्ट है, सबसे पहले हमारा tournament खत्म हो गया, टीम क्या होएँगी, जाएँगी, तो उनको जो भी उनका रिफंड है वो उनको रिफंड कर देंगे। और जो भी उनके साथ साथ उनको पहले तो जो उन्होंने सिक्योरिटी जमा कराई थी वो देंगे, देन उसके बाद जो भी स्टूडेंट्स के पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट है, मेडल कोई बचा हुआ वो देंगे। देन टीम्स का काम हो गया। फिर बात करते हैं हम अपनी, हमने जिससे जो भी लिया हमने वो देना है। ठीक है, जैसे हमने किसी से इक्विपमेंट लिए थे तो इक्विपमेंट रिटर्न करने हैं। देन क्या करना है, मीडिया में भी हमने क्या करना है, पूरा ऑल ओवर tournament के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है और रिपोर्ट तैयार करके उनको सेंड करनी है। फिर कलेक्ट दी रिकॉर्ड, जो भी हमने अब हमारे मेनली काम हो गया, हम क्या करेंगे, पूरा रिकॉर्ड कलेक्ट करेंगे, जो ऑफिशियल्स ने बनाया था उनको कलेक्ट करेंगे। रिकॉर्ड ऑफिशियल्स ने दिए हमें, हमने कलेक्ट कर लिया और जो भी ऑफिशियल की ड्यू पेमेंट थी हमने वो उनको सेंड कर दी। देन उसके बाद एट दी एंड हम क्या करेंगे, अपना फाइनेंशियल रिपोर्ट बनाएँगे। जो हमने फर्स्ट में टेंटेटिव बजट बनाया था उसको अब हम एंड में चेक करेंगे यहाँ पे। देन उसके बाद हम क्या करेंगे, सबको थैंकफुल मेल सेंड करेंगे जो भी person, chief guest, players, team members हैं। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों को, अपने क्लासमेट्स को, ताकि सबको ये कंटेंट मिल सके। वीडियो, अ, लेक्चर की पीडीएफ के लिए आप TELEGRAM channel ज्वाइन कर सकते हैं, PHYSICAL EDUCATION WITH ME। और अगर फर्दर कोई भी क्वेरी हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में, अ, बता सकते हैं मुझे, मैं उसको अच्छे से आपको क्लियर करूंगी। और फीडबैक देना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके फीडबैक से मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ता है और कॉन्फिडेंस के लिए और अच्छी वीडियोस ताकि मैं आपको दे सकूं, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है और अगर फीडबैक ना मिले तो थोड़ा मोरल सा डाउन हो जाता है। तो फीडबैक जरूर दीजिएगा ताकि आपको अच्छी से अच्छी वीडियो और कंटेंट मैं दूं। Thank you so much. Learn together and start from now.